हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज के वीडियो में हम transformer primary and secondary current calculation किस तरह किया जाता है आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं। सपोज हमारे पास कोई 3 फेज transformer हो, चाहे वो डिस्ट्रीब्यूशन transformer हो या पावर transformer है। यदि हमारे पास कोई 3 फेज transformer है और हमें फाइंड करना है उस transformer के इनपुट में कितना लोड है या कितने एम्पेयर करंट है और उसके आउटपुट में कितने एम्पेयर लोड है या कितने एम्पेयर करंट है, इसका calculation किस तरह किया जाएगा, आज के वीडियो में हम काफी आसान तरह से सीखने वाले हैं। बेसिकली काफी इंपॉर्टेंट और काफी बेसिक calculation है जिसका नॉलेज आपको होना चाहिए। देखिए, किसी भी transformer का इनपुट करंट हो चाहे आउटपुट करंट हो, हमें वहां पर पता होना चाहिए इनपुट VOLTAGE कितना है और आउटपुट VOLTAGE कितना है। दैट मीन्स transformer के इनपुट में कितना दिया जा रहा है। सपोज हमारे पास कोई 11 केवी का 11000 वोल्ट का कोई transformer है जो कि आउटपुट में 3 फेज निकाल रहा है, जो कि 440 वोल्ट निकाल रहा है। यदि हमें वहां पर पता है उसका इनपुट VOLTAGE कितना है और आउटपुट VOLTAGE कितना है तो हम करंट calculation आसानी से कर सकते हैं। इसके अलावा एक और फैक्टर्स का हमें नॉलेज होना चाहिए कि हमारा जो transformer है उस transformer पे कितने KVA या कितने किलोवाट का लोड कनेक्ट है। यदि हमें इसका नॉलेज है तो हम आसानी से इसमें कितना एम्पेयर कनेक्ट लोड है इसका calculation आसानी से कर सकते हैं। सपोज हमारे पास कोई 1000 KVA का transformer है जिसके ऊपर 1000 KVA का लोड कनेक्ट किया गया है। यदि transformer के ऊपर 1000 KVA का लोड कनेक्ट किया गया है और वह 11 केवी टू 440 वोल्ट का है तो उसका primary current and secondary current calculation किस तरह किया जाएगा, चलिए हम समझ लेते हैं। देखिए, इसके लिए सबसे बेसिक और सबसे इंपॉर्टेंट जो फॉर्मूला होता है पावर का, जो कि 3 फेज के लिए होता है P is equal to root three V I cos phi होता है, जहां पे P होती है पावर जो कि वॉट में होती है, V होता है VOLTAGE और I होता है करंट, और यहाँ पे cos phi होता है Power factor और अंडर रूट थ्री थ्री फेज के लिए यहाँ पर कनेक्ट किया जाता है। चलिए, हमें VOLTAGE यदि हम पहले इनपुट करंट निकालें, इनपुट में कितना करंट फ्लो होने वाला है, तो इसके लिए हमें इनपुट VOLTAGE पता होना चाहिए। इनपुट VOLTAGE कितना है, 11000 है, हमें 11000 ले लेना है। ठीक है, हमें यहाँ पे सिर्फ KVA में लोड पता है, हमें यहाँ पे वॉट में पुट करना है। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, KVA to किलो वाट में कन्वर्ट करना होगा। जैसे कि फॉर्मूला क्या होता है, यदि हमें किलो वाट फाउंड करना है तो किलो वाट इज इक्वल टू क्या होगा, KVA into power factor. काफी बेसिक है। ठीक है, हमें यहाँ पे KVA पता है 1000 है। ठीक है, Power factor हमें यहाँ पे पता नहीं है। नॉर्मली यदि आपने आपके transformer के साथ Power factor के लिए यदि कैपेसिटर कनेक्ट किया है और आपका Power factor अच्छा है तो आप वहां पर 0.98 या 0.99 मान सकते हैं। और यदि आपने वहां पर कैपेसिटर कनेक्ट नहीं किया है या कम अमाउंट में कैपेसिटर कनेक्ट किया है तो आप वहां पे 0.95 या 0.90 उस हिसाब से आप मान सकते हैं, एज्यूम कर सकते हैं। या यदि आपके पास Power factor मीटर हो तो आप वहां पर देख सकते हैं। हम एवरेज Power factor लेके चल रहे हैं, यदि हमारे पास 0.95 Power factor आ रहा है तो ठीक है, 0.95 यदि Power factor आ रहा है तो उस कंडीशन में जो किलोवाट होगा वो होगा 950 किलोवाट। दैट मीन्स हमारा जो 1000 केवीए का transformer है वह 950 किलोवाट के बराबर है।
बट फॉर्मूले में हमें वॉट की रिक्वायरमेंट है तो यहाँ पर kilo watt to watt conversion करना होगा, ठीक है। तो kilo watt to watt conversion करने के लिए यहाँ पे हमें वॉट चाहिए तो हमें 1000 से मल्टीप्लाई करना होगा। तो 950 इंटू वन थाउजेंड काफी सिंपल इस तरह से हम कर सकते हैं। तो टोटल वोल्टेज कितना आएगा या वॉट कितना आएगा, 950 और 30 इसकी। इस तरह हमारे पास यहाँ पे टोटल वॉट आ चुका है। यहाँ पर हम यदि फॉर्मूला बनाए तो I is equal to होगा P divide by root three V cos phi. I यहाँ पर आई की वैल्यू हमें फाइंड करना है और जो P होगा ये P हमें वॉट में पुट करना है, इस चीज का आपको ध्यान रखना है। चलिए हम यदि वैल्यू यहाँ पे पुट करते तो I is equal to क्या होगा, P हमारे पास कितना है nine five zero and three time zero, ये हमारे पास वॉट आ चुका है। अंडर रूट थ्री की वैल्यू होती है one point seven three two. VOLTAGE हमें यहाँ पर इनपुट कर लेना है जो कि कितना है 11,000 या 11,000 वोल्ट यहाँ पर हमें लेना है, ठीक है। 11,000 वोल्ट हमें यहाँ पर लेना, जितना भी VOLTAGE है वो VOLTAGE ले लेना है। Power factor हमने क्या माना है, 0.95 एज्यूम किया है, तो 0.95 के हिसाब से हमें कैलकुलेशन करना है। हम यहाँ पर यदि इसे सॉल्व करते हैं तो यहाँ पे हमें टोटल करंट मिल जाएगा। यदि हम इसे सॉल्व करते हैं, डायरेक्ट इसे सॉल्व कर दें तो सॉल्व करने पे यहाँ पे जो एम्पियर आने वाला है 52.48 एम्पियर आने वाला है। हमने पहले ही यहाँ पे कैलकुलेशन करके रखा ताकि ज्यादा समय ना लगे, वीडियो ज्यादा बड़ा ना हो। तो यहाँ पर हमारे पास यदि कोई 1000 केवी का transformer है जिसके ऊपर 1000 kVA का लोड है, इनपुट VOLTAGE 11000 है, तो उसका जो इनपुट करंट होने वाला है वह 52.48 एम्पियर होने वाला है। हम यहाँ से इनपुट करंट को आसानी से निकाल सकते हैं, इतना एम्पियर इसके इनपुट में होने वाला है। अब यदि हमें कैलकुलेट करना है कि आउटपुट में इससे कितना करंट लिया जा रहा है, आउटपुट के करंट का कैलकुलेशन हम सीख लेते हैं। चलिए आउटपुट करंट निकालने के लिए भी फॉर्मूला हमारा सेम होने वाला है। देखिए आउटपुट करंट हमें निकालना है, आई वैसा ही रहेगा, पी हमें वोल्ट में पुट करना है, अंडर रूट थ्री VOLTAGE यहाँ पे जो हमारा आउटपुट का VOLTAGE आ रहा है वह लेना है। देखिए I is equal to क्या होगा, पी हमारे पास है nine five zero and three time zero, काफी सिंपल है। रूट थ्री की वैल्यू होती है one point seven three two. VOLTAGE हमारे पास आउटपुट में कितना है 440, आपके यहाँ 415, 420, 430 जितना भी आ रहा है आप वह ले सकते हैं। हम एज्यूम करके चल रहे हैं 440 वोल्ट वहां पर होने वाला है। तो 440 फोर्टी इंटू कॉस फाइव हमारे पास Power factor हमने 0.95 एज्यूम किया है। यदि हम इसे सॉल्व करते हैं तो nine five zero three time zero and denominator में होगा seven two three point nine seven six. यदि हम इसे सॉल्व करते हैं तो सॉल्व करने पर इसका जो आंसर आएगा वह आएगा thirteen point twelve point one nine eight. That means तेरह सौ बारह एम्पियर या थर्टीन ट्वेल्व एम्पियर हमारे इस transformer का आउटपुट एम्पियर होने वाला है। बेसिकली ये क्वेश्चन इंटरव्यू के लिहाज से भी काफी इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है कि आपका इतने केवी का transformer है वो इतने बाई इतने का है, तो प्राइमरी करंट एंड आउट उसका secondary करंट किस तरह कैलकुलेट करेंगे। तो इस तरह हम जस्ट VOLTAGE को चेंज करके प्राइमरी करंट भी फाइंड कर सकते हैं और secondary करंट भी फाइंड कर सकते हैं। I hope आपको क्लियर हुआ हो transformer का यहाँ पर एम्पियर किस तरह कैलकुलेट किया जाता है। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन जरूर प्रेस कीजिए। तो आज के लिए इतना ही। Thanks friend.